सो हेलो दोस्तों, फाइनली Yamaha कंपनी जल्द अपनी न्यू retro bike को रिवील करने जा रहा है india में, जिनमें से Yamaha GT 150 Fazer को भी लॉन्च करने का प्लान कर रहा है। Yamaha ने रिसेंटली Fazer 150 GT को इंट्रोड्यूस करा है एशियन मार्केट के लिए, जिनमें से इंडियन मार्केट के लिए ये बाइक का लॉन्च भी कंफर्म है। सो पहले भी Fazer bike India में सेल होती थी फुली फेड बॉडी के साथ, लेकिन इस पर ये बाइक आपको रेट्रो सेगमेंट कैटेगरी में देखने को मिलेगी। सो Yamaha Fazer GT 150 mainly launch करने जा रहा है जल्द, ताकि ये बाइक compete कर सके न्यूली लॉन्च Kawasaki W175 को। सो ओवरऑल Fazer GT 150 में फीचर क्या कुछ मिलेंगे, प्राइस कितना होगा एंड इसका लॉन्च आपको कब तक देखने को मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के रिव्यू को एंड बात करते हैं Fazer GT 150 retro bike के लॉन्च अपडेट्स के बारे में। सो, अगर आप Fazer GT 150 को राइड करोगे एंड देखोगे रियलिटी में तो आप श्योरली रॉयल एनफील्ड के बाइक्स को भूल जाओगे। ओवरऑल डिजाइन नियो रेट्रो होगा, फ्रंट में आपको राउंड हेडलाइट मिलेगी, इंजन इसमें सेम FZS वाला ही यूज किया जाएगा, मिरर्स आपको राउंड मिलेंगे, फ्यूल टैंक स्लीक होगा एंड GT 150 के ग्राफिक आपको फ्यूल टैंक पे मिलेंगे। सीट प्रीमियम लेदर फिनिश में होगी सिंगल सीट के साथ, दोनों व्हील में आपको सिंगल हाइड्रोलिक डिस्क ब्रेक मिलेगी। पैनल में आपको Yamaha के ग्राफिक मिलेंगे GT 150 के साथ। सस्पेंशन फ्रंट में होगा telescopic fork front suspension and rear suspension मिलेगा ड्यूल शॉक ऑब्जर्वर। व्हील्स में आपको स्पोक अलॉय व्हील्स मिलेंगे ट्यूबलेस टायर के साथ एंड इस बाइक का व्हील साइज होगा 18 इंचेस का। Fazer GT 150 के अगर हम इंजन एंड स्पेसिफिकेशन की बात करेंगे तो इंजन इस बाइक में मिलेगा 150 cc air cooled single cylinder engine, जिसमें ओवरऑल पावर मिलेगी 12.5 HP। Torque ये बाइक जनरेट करेगा 12.5 newton metre of torque and overall इस बाइक में आपको 5 स्पीड ट्रांसमिशन भी मिलेगा। फ्यूल टैंक की कैपेसिटी रहेगी 12.5 लीटर तक एंड इसमें आपको सीट हाइट मॉडरेट मिलेगी। फ्रंट टायर साइज होगा 90/90 section tyre and rear tyre size मिलेगा 100/80 सेक्शन टायर। तो टायर इस बाइक का काफी थिन देखने को मिलेगा। Upcoming all new Yamaha Fazer 150 GT के अगर हम फीचर्स की बात करेंगे तो इसमें आपको राउंड एलईडी हेडलाइट मिलेगी with LED DRL, fully round digital meter console भी इस बाइक में आपको मिल जाएगा। सिंगल चैनल एबीएस भी फ्रंट में मिलेगा। राउंड टर्न इंडिकेटर के साथ इसमें आपको राउंड एलईडी टेल लाइट भी मिलेगी। सो ओवरऑल ये बाइक बेटर ऑप्शन होगा compare to FZX and W175 के कंपैरिजन में। माइलेज ये बाइक अच्छी जनरेट करेगा, लेकिन इसमें आपको परफॉर्मेंस कम मिलेगी। Colour option Fazer GT 150 में मिलेगी blue colour, light grey colour, dark grey colour and light cream colour की ऑप्शन। Yamaha Fazer GT 150 का प्राइस होगा 1,30,000। सो इसका प्राइस सेम रखा जाएगा FZS जितना एंड लॉन्च इसका आपको देखने को मिलेगा दिवाली मंथ 2024 इस ईयर में, उससे लेट नहीं होगा।
बाकी कैसी लगी आपको जी टी वन फिफ्टी की लुक कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। क्या ये बाइक कम्पीट कर सकेगी रॉयल एनफील्ड के बाइक के साथ? सो होप करता हूँ आज की वीडियो आपको काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर आपके कोई भी क्वेश्चन या कोई भी डाउट है किसी भी बाइक के रिलेटेड, आप मुझे कमेंट सेक्शन में अपने कमेंट करें, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई दूंगा। सो मिलते हैं अगले रिव्यू में।